Cissus adnata. नमस्कार, मैं Dr. Lal Ratnakar Singh आज आपको जिस पौधे के बारे में बताने जा रहा हूं, यह पौधा एक क्लाइंबर है जो कि अति पौष्टिक है, औषधीय गुणों से युक्त है और इसका साग आदिवासी और जंगल के आसपास के रहने वाले लोग बड़े चाव से खाते हैं। तो आइए जानते हैं Cissus adnata के बारे में, जिसे झारखंड में Khatta Sag या जोजो साग के नाम से जाना जाता है। आज हम इस वीडियो में यह जानेंगे कि इस साग को कैसे पहचानते हैं, यह कहाँ-कहाँ पाया जाता है, इसके पौष्टिक गुण क्या हैं, इसके औषधीय गुण क्या हैं और इसको हम किस प्रकार से उपयोग में लाएंगे। इस पौधे का बॉटेनिकल नेम है Cissus adnata, जो वाइटेसी फैमिली का सदस्य है। इंग्लिश में इसे Entire Leaf wild grape भी कहा जाता है। नेपाली में इसे Charpate, मराठी में Nadena, कन्नड़ में गुडा मिटैक, तेलुगु में Gudamatige और Kokittayaralu, मलयालम में Nadena, उरांव लोग इसे झारखंड में Khatta Sag और मुंडा लोग Burlai Ara या Jojo Ara के रूप में जानते हैं। यह पौधा एक क्लाइंबर है और इसे श्रब माना जाता है क्योंकि यह 5 से 15 मीटर तक लंबा हो सकता है और इसका स्टेम जो होता है वो काफ़ी उडी हो जाता है और यह फॉरेस्ट में या घने वृक्षों के समूह के बीच में पूरे साल पाया जा सकता है। इसके पौष्टिक गुणों के बारे में अगर हम जानें तो इसमें Protein और Fiber प्रचुर मात्रा में होते हैं, लेकिन इसके अतिरिक्त इसमें iron, calcium, magnesium, manganese, copper और जिंक भी पर्याप्त मात्रा में होते हैं। विशेष रूप से आयरन और कैल्शियम इसमें काफ़ी अधिक मात्रा में पाया जाता है, जिसके कारण इसे पौष्टिक गुण प्राप्त होता है। अब इसे कैसे पहचानेंगे तो इसका स्टेम जो होता है वो उडी है और जैसा कि हम जानते हैं कि यह एक क्लाइंबर है तो या तो यह ज़मीन पर फैलता है या अपने अगल-बगल के वृक्षों पर का सपोर्ट लेकर के ये उनके ऊपर चढ़ता है। इसमें जो शाखाएं होती हैं उसमें बहुत सारे टेंड्रिल्स पाए जाते हैं जो अपनी पकड़ मजबूत करके सपोर्ट को पकड़े रहते हैं। पत्तियां इसकी हृदयाकार या ओवेट होती हैं, 5 से 12 सेंटीमीटर लंबी और 4 से 9 सेंटीमीटर चौड़ी होती हैं। पत्तियों का ऊपरी सिरा नुकीला होता है और इसकी डंठल जो होती है वह 3 से 8 सेंटीमीटर लंबी होती है और मार्जिन पर यह थोड़ा बहुत सिरेटेड होती हैं, दांतेदार होती हैं।
फूल इसके जो होते हैं उसमें जो विन्यास पाया जाता है, फूल गुच्छों में होते हैं और वह छतरी के आकार के हो जाते हैं, जो पाँच से आठ सेंटीमीटर लंबी और दो से चार सेंटीमीटर डंठल वाली होती है। इसके जो इंडिविजुअल फ्लावर होते हैं वो 1.7 मिलीमीटर लंबे और उनकी डंठल 2 मिलीमीटर लंबी होती है। फ्रूट इसके बेरी के आकार के होते हैं, इसीलिए इसे वाइल्ड ग्रेप्स भी बोला जाता है और 5 मिलीमीटर के आसपास इनकी चौड़ाई होती है। सीड ऑबवाइड होते हैं, 6 से 4 मिलीमीटर इनका आकार होता है। यह पूरे वर्ष पाया जाता है और इसकी जो कोमल पत्तियां होती हैं उनको तोड़ करके, उनको चॉप करके साग के रूप में बनाया जाता है और इसे बड़े चाव से जो लोग इसे पहचानते हैं और इनके जानकार हैं वो बहुत चाव से इसको खाते हैं। इसके पहले कि इसके औषधीय गुणों के बारे में हम जानें, यह जानना आवश्यक है कि हमारे परिवेश में ऐसे बहुत से वीड्स उगते हैं जो अति पौष्टिक और स्वादिष्ट होते हैं, औषधीय गुणों से युक्त होते हैं। उनके बारे में हमें जानकारी नहीं होने के कारण हम उनका उपयोग नहीं कर पाते हैं। इस चैनल पर ऐसे बहुत से पौधों के बारे में पूर्व में जानकारी दी गई है और आगे भी दी जाती रहेगी। तो यदि आपको ऐसे पौधों के बारे में रुचि है तो आप इस चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। अब आइए इसके औषधीय गुणों को जानते हैं। तो इसमें बहुत से ऐसे फाइटोकेमिकल्स पाए गए हैं जो इसे औषधीय गुण प्रदान करते हैं, जैसे कि इसमें alpha and beta amyrins, beta sitosterol, ketosteroids, carotene, vitamin C, tannin और फिनॉल्स प्रचुर मात्रा में मिलता है। इसमें ऐसे तीन फाइटोकेमिकल आइसोलेट किए गए हैं जो ट्राई टर्पिनॉइड, फ्लेवोनॉइड और एपिजेनिन प्रकार के होते हैं और ये इसको औषधीय गुण प्रदान करते हैं और इन्हीं तत्वों के कारण इस पौधे को, यह पौधा एंटीऑक्सीडेंट गुणों से भरपूर है। पारंपरिक रूप से इसका औषधीय उपयोग सदियों से किया जाता रहा है। इसकी पत्तियां जो हैं उसको मुख्य रूप से जो घाव होते हैं, फोड़े, फुंसी आदि में आ, के ट्रीटमेंट में यूज़ किया जाता रहा है। पेट की खराबी में, पेप्टिक अल्सर में, सिफिलिस की बीमारी में, सांप काटने पर एंटीडोट के रूप में, यूरोलिथिएसिस में, जब यूरिनरी ट्रैक्ट में इन्फेक्शन होता है स्टोन आदि के कारण, तो इसकी पत्तियों को बॉयल करके उसके एक्सट्रैक्ट का सेवन करने से आराम मिलता है। र्यूमेटिक पेन में यह प्रभावी है। बोन के फ्रैक्चर में इसका पोल्टिस यूज़ किया जाता है और पेनफुल मेंस्ट्रुएशन में भी यह आराम पहुंचाता है। तने को अगर इसके हम देखें तो ये जॉन्डिस और पैरालिसिस में यूज़ किया जाता रहा है। तने का जूस निकाल कर करके वो कफ में और डायरिया की बीमारियों में इसका उपयोग किया जाता है। इसकी जो जड़ें हैं वो डाईयूरेटिक होती हैं, ब्लड प्योरीफायर होती हैं और एलिफेंटिएसिस बीमारी में के ट्रीटमेंट में इसका उपयोग किया जाता है। इसके रूट का डिकॉक्शन तैयार किया जाता है और उसका ही उपयोग इन बीमारियों को दूर करने में किया जाता है। इसके अतिरिक्त इसकी रूट को पाउडर करके वो एंटीसेप्टिक के रूप में यूज़ किया जाता है। यदि कहीं कट जाता है या घाव हो जाता है तो इस पाउडर का प्रयोग एंटीसेप्टिक के रूप में किया जाता है। तो आज हमने इस पौधे के बारे में जाना जो हमारे परिवेश में है, अति पौष्टिक है, औषधीय है और यह पौधा प्रकृति द्वारा चूँकि हमको प्रदत्त किया गया है, इसलिए इस प्रकृति के वरदान को हमको उपयोग करना चाहिए, क्योंकि हमें न्यूट्रिशनल सिक्योरिटी प्रदान करने में यह पौधा काफ़ी प्रभावी हो सकता है। इस तरह के पौधों को इस चैनल में पहले वीडियो बनाए गए हैं। इन वीडियो को आप इन लिंक्स के माध्यम से देख सकते हैं। इस पुराने सभी वीडियो का लिंक्स इन स्लाइड्स में उपलब्ध है, जिनकी सहायता से आप इन वीडियो को देख सकते हैं। इस वीडियो को देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।